ऋतंभरा प्रज्ञा का मतलब है कि आप ध्वनि और आकार के बीच के संबंध को देख पा रहे हैं। भारतीय शास्त्रीय संगीत में उन्होंने ध्वनि की इस क्षमता को कुछ इस हद तक खोजा है कि वो अपनी इच्छा अनुसार कोई भी मूड पैदा कर सकते हैं। अगर आप बस ऐसे बैठे तो ऋतंभरा प्रज्ञा पैदा हो जाएगी। आपके साथ जबरदस्त चीजें होंगी। बोध का एक विशेष आयाम होता है जिसे ऋतंभरा प्रज्ञा कहते हैं। ऋतंभरा प्रज्ञा, प्रज्ञा मतलब है बोध। ऋतंभरा प्रज्ञा यानी ऋतंभरा प्रज्ञा का अर्थ है कि आप ध्वनि और आकार के बीच के संबंध को देख पा रहे हैं।
Prajna means as
हम शायद आप में से कई लोगों के साथ इस पर बात कर चुके हैं। यदि आप किसी ध्वनि को ऑसिलोस्कोप जैसे ध्वनि मापने वाले उपकरण में फीड करते हैं तो हर एक ध्वनि एक आकार या एक पैटर्न बनाती है।
sound into
आज ये बात सभी जानते हैं कि हर एक ध्वनि का एक अलग पैटर्न होता है।
every sound pattern,
काफी शानदार प्रयोग किए जा चुके हैं, लेकिन सबसे आसान ये होगा अगर आप सिर्फ एक धातु की शीट लें और एक, मान लीजिए एक इसके नीचे एक स्पीकर रखें और एक खास प्रकार की ध्वनि बजाएं।
expert. But the most uh, a and let's say keep under kind of sound
अगर आप उस पर कुछ हल्के दाने जैसे रेत या कुछ और रखें तो आप देखेंगे वो दाने एक विशेष तरह से खुद को व्यवस्थित कर लेंगे।
granules on it particular way.
या अगर आपके पास एक अच्छा टोनोमीटर है जहां आप हर्ट्ज को कंट्रोल कर सकें तो बिल्कुल अलग पैटर्न बनेंगे, नहीं तो आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है।
Tonometer, hertz, distinct patterns. You don't have to if you look
मुझे लगता है कि यदि आप इंटरनेट पर देखें तो मुझे यकीन है कि इस तरह के कई प्रयोग होंगे जहां आप देख सकेंगे हर तरह की ध्वनि के लिए अलग आकार उभरते हैं। तो हर ध्वनि के साथ एक आकार जुड़ा होता है। इसी प्रकार हर एक आकार के साथ एक ध्वनि जुड़ी होती है। अब यह कैसे पता करें? प्रश्न ये उठता है, कैसे पता करें कि कौन सा आकार सही है?
which the right,
मेरा मतलब है एक खास प्रकार की ध्वनि को आकर्षित करता है
I mean, attracts a certain kind of sound.
या एक निश्चित प्रकार की ध्वनि को दर्शाता है।
Is referred
बोध के इस आयाम को ऋतंभरा प्रज्ञा कहते हैं। बिना किसी पृष्ठभूमि के इसके बारे में बात करने से ये थोड़ा ये थोड़ा मजाकिया बन जाएगा, क्योंकि जरूरी समझ के बिना अचानक अगर मैं किसी नई चीज के बारे में बात करूं, इसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा।
without talking about this, it may background of understanding this way.
आइए इसे ऐसे समझते हैं।
If you…
अगर आप
if you
संगीत सुनते हों बात संगीत में मौजूद शब्दों की नहीं है। मान लीजिए कि आप केवल आवाज़ या एक वाद्य यंत्र सुनते हैं। क्या आपने देखा है कि अलग अलग ध्वनियाँ आपके ऊपर अलग अलग असर डालती हैं? हम्म? एक खास ध्वनि आप में प्रेम की भावना लाती है, दूसरी ध्वनि आपको शांति देती है, कुछ ध्वनियाँ चाहती हैं कि आप झूम उठें। अलग अलग चीज़ें सिस्टम पर तरह तरह के असर डालती हैं।
Do different kind of
भले ही आप एक जागरूक श्रोता न भी हों, फिर भी ऐसा हो सकता है।
even if you are not it can somewhere somebody is
कहीं कोई लयबद्ध संगीत बजा रहा है, लोक संगीत या मान लीजिए कि रॉक म्यूज़िक चल रहा है।
either or let's say is going on, you're not really
आप वास्तव में नहीं सुन रहे हैं, आप बैठकर अखबार पढ़ रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं।
the body move.
शरीर हिलना चाहता है।
This is the first
यह पहला संकेत कि यह नृत्य करना चाहता है।
In Indian classical music, they've explored this sound thing to such an extent, they can create any mood they want.
भारतीय शास्त्रीय संगीत में उन्होंने ध्वनि की इस क्षमता को कुछ इस हद तक खोजा है कि वो अपनी इच्छा से कोई भी मूड बना सकते हैं। इसका कुछ अनुभव करने के लिए अगर आप संगीत सरल चीज़ है, इसमें कोई जोखिम नहीं है, आपको ऐसा संगीत सुनना चाहिए जिसमें शब्द ना हो।
simpler, easier, no risk. Words that doesn't elevator music.
इसका मतलब यह नहीं है कि आप लिफ्ट वाला संगीत सुनने लगें, उस तरह का नहीं। कुछ लोग ध्वनियों के विभिन्न स्तरों की खोज कर रहे हैं, चीज़ों को व्यक्त करने के विभिन्न तरीके, जिसमें शब्द ज़्यादा नहीं हैं, कुछ शब्द हो भी सकते हैं।
Somewhere people have explored various levels of sound, various ways of expressing, but still not maybe a few words. The Indian classical goes with this or the Western classical,
भारतीय शास्त्रीय संगीत ऐसा है, पस, पश्चिमी शास्त्रीय संगीत भी कुछ हद तक ऐसा है, पर उसमें वाद्य यंत्र ज़्यादा होते हैं, है ना?
largely is instrumental, not
कम से कम ज़्यादा आवाज़ नहीं है। यदि आप ध्वनि पर आधारित संगीत सुनें जिसमें ज़्यादा शब्द न हो, तो कुछ हद तक आप इस पर अपनी पकड़ बना पाएँगे।
have much words, your ability to some extent can happen.
इसे करने का एक बेहतर तरीका यह होगा कि इसमें खास मंत्र हों, लेकिन यह तकनीकी रूप से सही होना चाहिए।
There are mantras,
संगीत को भी तकनीकी रूप से सही होना चाहिए।
music also correct, but uh, that's not your
लेकिन यह आपकी समस्या नहीं है, यह संगीतकार की समस्या है। आप बस सुनें।
You just to be technically correct music,
शास्त्रीय संगीत में तकनीकी रूप से सही होने के लिए सालों साल लग सकते हैं,
but mantra
पर आप मंत्र काफ़ी आसानी से सीख जाएँगे, क्योंकि मंत्र सिर्फ़ तकनीकी हैं, उनमें ध्वनि की सुंदरता नहीं देखी जाती।
because it's you're not because
आपने सुंदरता को नजरअंदाज कर दिया है और केवल तकनीक को देख रहे हैं।
looking at the you're just looking
आप केवल ध्वनि के गणित को देख रहे हैं। ये उस अर्थ में आसान है यदि आप इसे करना चाहते हैं। पर इसके लिए भी एक स्तर के ध्यान की ज़रूरत है। नहीं तो सबसे अच्छा तरीका यह है कि अगर आप स्थिर बैठना सीख जाएँ, बिल्कुल स्थिर, आपके भीतर सब कुछ स्थिर हो जाए। अगर आप बिल्कुल स्थिर बैठना सीख जाएँ, कुछ भी करने की कोशिश किए बिना, कुछ सुनने की कोशिश किए बिना, ध्यान करने की कोशिश किए बिना, जाप करने की कोशिश किए बिना, भगवान या शैतान या कुछ और सोचने की कोशिश किए बिना, बस ऐसे ही अगर आप बस बैठ पाएँ तो ऋतंभरा प्रज्ञा पैदा हो जाएगी। एक और तरीका जिससे आप ध्वनियों और इसके गुण का बोध पा सकते हैं वो है अगर आप ऐसी जगह ढूंढ पाएँ जहाँ मशीनों की आवाजें ना हों और आपका फोन टिंग टिंग ना करे, चुपचाप अगर आप पेड़ों, हवा, पानी की आवाजें सुन पाएँ, सिर्फ प्राकृतिक ध्वनियाँ, अगर आप सिर्फ पर्याप्त ध्यान दें, आपके साथ अद्भुत चीजें होंगी। अगर आप, पता नहीं अब वो वहाँ है कि नहीं, शायद वो अब वैसा नहीं रह गया है। आ, ये जंगल भी बनाया गया है। कई बार मैं दक्षिण भारतीय, आपको पता है,
They're kind of uh, tropical rainforests.
उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में रहा हूँ। सबसे अधिक मैं वहाँ लगभग तेईस दिन था। मैं लगभग तेईस दिन के लिए जंगलों में रहा, अकेले। उन दिनों कोई मदद नहीं होती थी, कोई सेलफोन नहीं थे और यहाँ तक कि टॉर्च की रोशनी भी नहीं थी। और चौथे दिन मेरे पास जो खाना था वो खत्म हो गया, इसलिए मैं जंगल के सहारे जिया। लगभग आठवें दिन तक मैंने मैंने अपनी जैकेट और अपनी आधी कमीज खो दी, क्योंकि कुछ जानवरों ने मेरा पीछा किया। कुछ ऐसा हुआ। मेरे पास आधी शर्ट और पैंट थी और मैं चलता रहा। अब ये हाथियों वाला, बाघ वाला देश है। मैंने बाघ, तेंदुआ, हाथी, सभी प्रकार के जंगली भैंसे, तमाम तरह के जानवर देखे, बहुत करीब से देखे। पर आखिर में अगर मैं पीछे मुड़कर देखूँ कि मुझ पर सबसे बड़ा असर किसका पड़ा, वो थे कीड़े। नहीं नहीं नहीं, वो अमेरिका में टिक्स की तरह नहीं है, वो हमें काटते नहीं। वर्षावनों में रातों में जो ऑर्केस्ट्रा चलता रहता है, हे भगवान, ये अविश्वसनीय है और उनकी टाइमिंग हर रोज रात के
And the time, every night, two, one group and the other group.
सवा दो का मतलब है कि एक ग्रुप रुकता है और दूसरा शुरू हो जाता है।
Really, sense
सच में उनके समय की समझ हर दिन उसी समय, ठीक उसी पल एक ग्रुप रुक जाएगा, दूसरा ग्रुप शुरू होगा।
every day, exactly by the second, one group another group.
और आप नहीं जानते कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं। वो ज़रूर कुछ ऐसी बात कर रहे हैं जिसे आप कतई नहीं जानते। वो सिर्फ़ बेवकूफ़ आवाज़ें नहीं निकाल रहे हैं। इसलिए अगर आप बस वहाँ बैठकर सुने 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 और सुने तो धीरे धीरे आप ध्यान देने लगते हैं कि इसका एक पैटर्न और एक संगठन है जो किसी भी मानव सिम्फनी से कहीं अधिक बड़ा है जिसे आप पा सकते हैं, कहीं ज़्यादा जटिल और कहीं अधिक तीव्र।
There is a pattern, organization to this far bigger than any human you can achieve. Far more, far more intense. So
इसलिए अगर आप सुनें तो बस सुनना सुनना सुनना, सब कुछ सुनना सीखिए।
simply learn listen to everything. You shouldn't be talking.
मतलब ये कि आपको बात नहीं करनी है, आप समझे?
Simply
बस सुने, आपको कुछ कुछ समझ में आएगा कि ध्वनि और आकार कैसे संबंधित हैं।
you will have how.
लेकिन अगर आप इस पर शोध करना चाहते हैं तो एक अलग तरह की भागीदारी ज़रूरी है। पर हर चीज़ के लिए एकाग्र ध्यान होना चाहिए। क्या ज़रूरी है, क्या ज़रूरी नहीं, ये मत सोचिए। जो कुछ भी सामने आए उसे सुनना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है।